दोस्तों, pregnancy के नौवें महीने में जब आप अपने डॉक्टर के पास जाती हैं तो आपके डॉक्टर के द्वारा एक चेकअप किया जाता है, जिससे ये पता चलता है कि आपके Cervix का मुंह कितना खुला है या फिर अभी खुला नहीं है या इसे खुलने में कितना समय लगेगा। लेकिन शायद आपको ये पता नहीं है कि घर में ही ये चेक किया जा सकता है कि गर्भवती महिला का Cervix का मुंह अभी कितना खुला है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कैसे आप घर पर ही ये जान पाएंगी कि आपके Cervix का मुंह खुल चुका है या फिर नहीं और कब आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना है। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक शेयर जरूर करें। दोस्तों, pregnancy के नौवें महीने में आपके शरीर में कुछ ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं जिनसे आप आसानी से ये पता लगा सकती हैं कि आपके बच्चेदानी का मुंह खुल चुका है या फिर नहीं। उसमें सबसे पहला लक्षण है बच्चे का नीचे की ओर आ जाना। pregnancy के नौवें महीने में जब शिशु पूरी तरीके से नीचे की ओर आ जाता है तो उस दौरान गर्भवती महिला को पेट के ऊपर का हिस्सा खाली महसूस होता है। साथ ही उन्हें इस दौरान सांस लेने में भी काफी आसानी लगने लगती है। इसके अलावा बच्चे के नीचे की ओर खिसकने की वजह से गर्भवती महिलाओं को पेट के नीचे के हिस्से में काफी ज्यादा दबाव महसूस होने लगता है। इसके साथ ही आपको अपने प्राइवेट पार्ट्स में भी काफी ज्यादा दबाव महसूस होने लगेगा और कभी-कभी तो गर्भवती महिलाओं को प्राइवेट पार्ट्स में काफी ज्यादा दर्द भी महसूस होने लगता है। साथ ही चलते फिरते वक्त आपको ये महसूस होगा कि बच्चा जो है आपकी दोनों टांगों के बीच में आ चुका है और अगर आप खड़ी होंगी या तेजी से चलेंगी तो बच्चा नीचे की ओर गिर जाएगा। तो ये संकेत यही बताता है कि आपकी बच्चेदानी का मुंह खुल चुका है। दूसरा लक्षण है व्हाइट डिस्चार्ज में बदलाव होना। इस दौरान अगर आपको व्हाइट डिस्चार्ज पहले से ज्यादा निकलता हुआ महसूस हो, साथ ही ये व्हाइट डिस्चार्ज जो है पहले से ज्यादा गाढ़ा हो या फिर सफेद चिपचिपे बलगम जैसे लिक्विड के साथ ब्लड की धारियां निकलने लगे। ब्लड के मिलने के कारण इसका रंग हल्का गुलाबी भी हो सकता है। इस प्रकार के डिस्चार्ज को म्यूकस प्लग कहा जाता है और यही म्यूकस प्लग बच्चेदानी का मुंह बंद करके रखती है। लेकिन pregnancy के आखिरी समय में जब बच्चेदानी का मुंह मुलायम होने लगता है, साथ ही फैलने लगता है, तो ये म्यूकस प्लग अपनी जगह पर टिक नहीं पाता है, जिस कारण ये धीरे-धीरे बाहर निकलने लगता है। तो अगर आपको ऐसा कुछ डिस्चार्ज नजर आता है तो आपको ये समझ जाना है कि आपके बच्चेदानी का मुंह खुल चुका है। तीसरा लक्षण है पेट के निचले हिस्से में दर्द होना। जब बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो जाता है तो इस दौरान पेट के निचले हिस्से में धीरे-धीरे दर्द होना भी शुरू हो जाता है और ये दर्द आपको ऐसा महसूस होगा जैसे पीठ की तरफ से होते हुए ये पेट पर आ रहा हो। वैसे तो pregnancy के तीसरे महीने से ही फॉल्स लेबर पेन्स होने शुरू हो जाते हैं, लेकिन फॉल्स लेबर पेन और असली लेबर पेन में फर्क ये होता है कि फॉल्स लेबर पेन्स बहुत कम समय के लिए होते हैं। ये ज्यादा से ज्यादा 50 सेकंड या फिर 1 मिनट तक ही रहते हैं। लेकिन ऐसे में जब आप अपनी पोजीशन बदलती हैं या फिर कुछ खाती हैं तो ये खुद से ही ठीक भी हो जाते हैं और कुछ समय तक हो सकता है आपका पेट थोड़ा सा कड़क भी महसूस हो।
और इस दौरान दर्द पेट के केवल निचले हिस्से में ही महसूस होगा। लेकिन अगर असली डिलीवरी पेन्स होते हैं तो इनकी टाइमिंग ज्यादा होती है और इस दौरान होने वाले संकुचन या दर्द लगातार होते रहते हैं और समय के साथ ये बढ़ते रहते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर ये दर्द आपको लगातार बना रहे और लंबे समय तक बना रहे तो इसका मतलब है कि आपकी बच्चेदानी का मुंह खुल चुका है। चौथा है पानी का रिसाव होना। दोस्तों, ये बात हम सबको ही पता है कि बच्चा गर्भ में एमनियोटिक फ्लूइड की थैली में रहता है, लेकिन pregnancy के अंतिम दौर में जब ये थैली फटती है तो उस दौरान योनि से लगातार पानी का रिसाव होने लगता है। लेकिन इस पानी में किसी भी प्रकार की कोई स्मेल या फिर कुछ और आपको नजर नहीं आता है। ये प्लेन पानी की तरह ही होता है। ये पानी की थैली का फटना pregnancy के अंतिम दौर में किसी भी समय हो सकता है। हो सकता है आप कुछ कामकाज कर रहे हो उस दौरान ही आपकी पानी की थैली फट जाए, या फिर जब आप सोए हुए हों उस दौरान भी पानी की थैली फट सकती है। जब पानी की थैली फटती है तो लगातार आपकी योनि से रिसाव होने लगता है और आपकी पैंटी गीली हो जाती है। ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि अब पानी की थैली फट चुकी है और आपको जल्दी से जल्दी अपने डॉक्टर के पास पहुंचना है, क्योंकि पानी की थैली फटने के बाद ज्यादा समय तक आप घर पर नहीं रुक सकती, इससे शिशु के लिए खतरा हो सकता है। तो दोस्तों, ये थे वो कुछ लक्षण जिनसे आप घर पर ही आइडिया लगा सकती हैं कि अब आपकी बच्चेदानी का मुंह खुल चुका है और आपको अपने डॉक्टर के पास जाना है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।